Welcome back to the channel everyone. I hope you guys you doing absolutely fine. Samsung की गैलेक्सी ए सीरीज काफी पॉपुलर सीरीज मानी जाती है। इस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए सैमसंग ए सीरीज के दो स्मार्टफोन लॉन्च करने की तैयारी में है। एक तो है Samsung Galaxy A seventy two four G variant और दूसरा जो फोन है Samsung Galaxy A seventy two five G variant. तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा इन दोनों फोन को लेकर जो भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन सामने आई है और ये जो भी चीजें मैं आपको बताऊंगा वो ऑलमोस्ट कंफर्म मानी जा रही हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए क्योंकि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनका दिल बहुत ही बड़ा है। और अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। शुरुआत करते हैं बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन के साथ। तो इस बार सैमसंग ने डिजाइन को लेकर काफी अच्छा काम किया है, मतलब पूरी कोशिश की है इस फोन को एक फ्रेश लुक देने की। कैमरा के जो सेंसर हैं उसकी जो प्लेसमेंट की गई है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। एक चीज अगर आपने नोटिस की हो तो दो हज़ार बीस के सैमसंग के most of smartphone similar design के साथ देखने को मिल जाते थे। कहने का मतलब दूर से देखकर कोई ये नहीं बता सकता ये एम सीरीज का स्मार्टफोन है या फिर एस सीरीज का स्मार्टफोन है। I mean almost same design Samsung her phone के साथ यूज करता था, लेकिन इस बार सैमसंग ने ए सीरीज के स्मार्टफोन को एक नया लुक देने की पूरी कोशिश की है। बैक साइड पर मैट फिनिश के साथ पॉलीकार्बोनेट की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाएगी जो दिखने में काफी ज्यादा खूबसूरत है। लेकिन पॉलीकार्बोनेट की जगह पे ग्लास का यूज किया होता तो ये फोन और भी ज्यादा प्रीमियम होता। डिस्प्ले की बात करें तो सैमसंग ने इस फोन में डिस्प्ले को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। आज की डेट में सैमसंग के जितने भी स्मार्टफोन हैं अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज के प्राइस पॉइंट पर वो सारे smartphone sixty hertz refresh rate के साथ आते हैं। काफी सारे लोगों की डिमांड थी सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ उन्हें हाई रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले चाहिए, तो फाइनली सैमसंग ने दोनों ही फोन में सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ हाई रिफ्रेश रेट भी ऑफर कर दिया है। जो फोर जी वाला वेरिएंट होगा उसके अंदर सिक्स पॉइंट सेवन इंच की full H D plus super AMOLED plus display होगी और नाइंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। साथ ही साथ जो फाइव जी वाला वेरिएंट होगा उसमें भी डिस्प्ले साइज सेम होगी, लेकिन नाइंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट की जगह पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल सकता है। बाकी सैमसंग की जो एमोलेड डिस्प्ले होती है वो इस टेक इंडस्ट्री में सबसे अच्छी डिस्प्ले मानी जाती है, ये चीज तो आप अच्छे से जानते होंगे। वहीं अगर हम बात करें प्रोसेसर की तो दोनों ही फोन में डिफरेंट टाइप के प्रोसेसर देखने को मिलेंगे। जो फोर जी वाला वेरिएंट है उसके अंदर Qualcomm Snapdragon seven twenty G chipset, जो आज की डेट में थोड़ा सा पुराना चिपसेट हो चुका है, ऑलरेडी ये प्रोसेसर हम काफी सारे फोन में देख चुके हैं। जबकि दूसरी तरफ फाइव जी वाला जो वेरिएंट है वहां पर आपको Qualcomm Snapdragon seven fifty G five G chipset देखने को मिलेगा। तो ये चीज मुझे पर्सनली काफी ज्यादा अच्छी लगी। Day to day usage, normal gaming, high graphic वाली गेमिंग, तो ये सभी डिपार्टमेंट में ये प्रोसेसर अच्छी तरीके से परफॉर्म कर जाता है। ये प्रोसेसर हम Xiaomi Mi ten i, Moto G five G इसके अंदर हम ऑलरेडी देख चुके हैं, काफी अच्छी तरीके से ये परफॉर्म कर जाता है, आपको लैग और स्टटर देखने को नहीं मिलेगा। इन शॉर्ट सैमसंग ने इन दोनों फोन में एक्सिनोस के प्रोसेसर ना देके बहुत बड़ी मेहरबानी की है, क्योंकि ये एक्सिनोस के जो प्रोसेसर होते हैं वो काफी ज्यादा हीट होते हैं और उसकी गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी नहीं होती है।
रैम और रोम की बात करें तो बताया जा रहा है दोनों ही phone six one twenty eight से स्टार्ट होंगे और ट्रिपल कार्ड स्लॉट भी देखने को मिलेगा, मतलब आप ड्यूअल सिम के साथ मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं। U F S two point one का स्टोरेज टाइप और L P D D R four X RAM type. साथ ही साथ दोनों ही phone out of the box Android eleven पर होंगे और one U I three point one का यूजर इंटरफेस भी देखने को मिल जाएगा। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी और ट्वेंटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग। इसके अलावा दोनों ही फोन में type C port, three point five M M audio jack, in display fingerprint scanner, तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएगी। नॉक सिक्योरिटी का फुल सपोर्ट भी होगा। वहीं अगर हम बात करें कैमरा सेक्शन की तो दोनों ही फोन में चौंसठ मेगापिक्सल का क्वाड कैमरास का सेटअप और बत्तीस मेगापिक्सल की सेल्फी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये दोनों फोन इंडिया में कब लॉन्च होंगे और प्राइस क्या होगी, तो लीक्स के अकॉर्डिंग दोनों ही फोन इंडिया में पंद्रह मार्च को ऑफिशियली लॉन्च हो जाएंगे और इसका सपोर्ट पेज सैमसंग इंडिया की वेबसाइट पर लाइव हो चुका है, जो आप देख सकते हैं। प्राइस पॉइंट की बात की जाए तो जो एक्सपेक्टेड प्राइस है फोर जी वाले वेरिएंट की पच्चीस से तीस हजार के बीच में होगी और जो फाइव जी वाला वेरिएंट है उसकी प्राइस तीस हजार से पैंतीस हजार के बीच में होगी। बाकी दोस्तों आप बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में क्या आप Samsung Galaxy A seventy two के लिए एक्साइटेड हैं या नहीं, और कंपटीशन को देखते हुए सैमसंग को इन दोनों फोन की क्या प्राइस रखनी चाहिए, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइए, क्योंकि आपकी वैल्यूएबल फीडबैक बहुत ही ज्यादा मायने रखती है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है रियलमी की तरफ से। रियलमी एक के बाद एक स्मार्टफोन लॉन्च करते ही जा रहा है। अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले Realme X seven series को लॉन्च किया गया था, जो मेरे अकॉर्डिंग थोड़े से ओवर प्राइस फोन थे। काफी सारे लोग इन दोनों फोन की प्राइस को सुनकर निराश हुए थे, लेकिन अब रियलमी इतने शॉर्ट टाइम के अंदर दूसरे दो स्मार्टफोन ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को लॉन्च करने की तैयारी में है। एक तो है Realme Narzo thirty Pro five G और दूसरा फोन है नार्जो थर्टी ए। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों फोन की कंफर्म स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूं और साथ ही साथ प्राइस क्या होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। शुरुआत करते हैं नार्जो थर्टी ए के साथ। तो ये फोन बजट सेगमेंट का स्मार्टफोन है, यानी कि दस हजार से भी नीचे की प्राइस रेंज में लॉन्च होगा, जहां पर आपको नार्जो ट्वेंटी जैसे ही बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन देखने को मिल जाएगी। प्लास्टिक बैग के साथ ये फोन होगा, कोई यूनिक डिजाइन इस फोन में देखने को नहीं मिलेगी। I mean Realme की जो ट्रेडिशनल डिजाइन होती है वही डिजाइन आपको देखने को मिल जाएगी। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो सिक्स पॉइंट फाइव इंच की I P S water drop notch वाली डिस्प्ले होगी एच डी प्लस रिजोल्यूशन के साथ और सिक्सटी हर्ट्ज का नॉर्मल रिफ्रेश रेट होगा। परफॉर्मेंस की बात करें तो रियलमी ने प्राइस को देखते हुए इस फोन में प्रोसेसर को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। यहां पर आपको ऑफर किया गया है MediaTek Helio G eighty five chipset. ये प्रोसेसर काफी अच्छी परफॉर्मेंस देने के लिए कैपेबल हैं। मैं आपको ऐसा क्यों बोलता हूं तो ये प्रोसेसर हम ऑलरेडी काफी सारे स्मार्टफोन में देख चुके हैं। अंडर टेन थाउजेंड रुपीज के प्राइस पॉइंट पर रियलमी ने प्रोसेसर को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। आपको इस फोन से काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। रैम और रोम की बात करें तो इंडिया में ये फोन दो वेरिएंट्स के साथ लॉन्च होगा, थ्री थर्टी टू और फोर सिक्सटी फोर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आप दोनों ही वेरिएंट के अंदर ड्यूअल सिम के साथ माइक्रो एस डी कार्ड भी लगा सकते हैं। एंड्रॉइड वर्जन और यू आई की बात करें तो ये phone out of the box Android ten पर होगा और रियलमी you आई पर रन करेगा।
Fingerprint scanner, face unlock, type C port, three point five M M audio jack, तो ये सारी चीजें आपको इस फोन में देखने को मिल जाएगी। बैटरी कैपेसिटी की बात करें जो इस फोन का सबसे हाईलाइट फीचर है, छह हज़ार एम एच की बैटरी और अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग। कैमरा सेक्शन की बात करें तो यहां पर आपको रियर साइड पर ड्यूअल कैमरास का सेटअप देखने को मिलेगा। तेरह मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर और दो मेगापिक्सल का मैक्रो या तो डेप्थ सेंसर। इसके अलावा सेल्फी कैमरा आठ मेगापिक्सल का। ओवरऑल प्राइस को देखते हुए मुझे पर्सनली इस फोन की दो चीजें सबसे ज्यादा अच्छी लगी। एक तो है MediaTek Helio G eighty five chipset और दूसरी जो चीज है छह हज़ार एम एच की मॉन्स्टर बैटरी। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस फोन की प्राइस क्या होगी, तो जो थ्री थर्टी टू वाला वेरिएंट है उसकी प्राइस साढ़े आठ हज़ार से नौ हज़ार के बीच में होगी और जो हायर वेरिएंट है यानी कि फोर सिक्सटी फोर वाला वेरिएंट उसकी प्राइस साढ़े नौ हज़ार से दस हज़ार के बीच में होगी। दूसरा स्मार्टफोन है Realme Narzo thirty Pro five G. ये फोन जनरली दो टाइप के यूजर को फोकस करते हुए डिजाइन किया गया है। मोस्ट प्रोबेबली सत्रह हज़ार से भी नीचे की प्राइस रेंज में जो लोग फाइव जी नेटवर्क का सपोर्ट चाहते हैं, इसके अलावा अच्छी गेमिंग करना चाहते हैं, तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए Realme ने इस फोन को डिजाइन किया है। यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच की full H D plus I P S display देखने को मिलेगी और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का refresh rate. MediaTek Dimensity eight hundred U five G chipset जो ऑलरेडी हम Realme X seven में देख चुके हैं। अड़तालीस मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरास का सेटअप, सोलह मेगापिक्सल की selfie, side mounted fingerprint scanner, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और तीस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग। बाकी दोस्तों आप बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में, Realme का ये फाइव जी स्मार्टफोन सत्रह हज़ार से नीचे की प्राइस रेंज में लॉन्च होता है तो क्या आप इस फोन को लेना पसंद करेंगे? नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना, क्योंकि आपकी वैल्यूएबल फीडबैक बहुत ही ज्यादा मायने रखती है। उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching. मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और अपने चाहने वालों का।